नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी इस YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुजरात में शासन करने वाले सोलंकी वंश के विषय में। साथ ही साथ हम लोग जो है थोड़ा सा गहड़वाल वंश के विषय में भी जानेंगे, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को। पहले हम सोलंकी वंश के बारे में जानेंगे, फिर गहड़वाल वंश के बारे में। तो सोलंकी वंश है, इन्होंने जो है गुजरात में शासन किया था। अच्छा, ये जो सोलंकी है ना, ये चालुक्य थे। जो हम लोगों ने पढ़ा था चालुक्यों के बारे में, मैंने बताया था कि चालुक्यों ने अलग अलग शाखाओं के माध्यम से शासन किया था। तो ये जो गुजरात में शासन करने वाले चालुक्य थे, उनको सोलंकी के नाम से भी जाना जाता है। इनका जो राजधानी था वो था अनहिलवाड़। अनहिलवाड़ तो इनको जो है अनहिलवाड़ के चालुक्य के नाम से जाना जाता है। जैसे कि बादामी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य, कल्याणी के चालुक्य, उसी प्रकार से इनको अनहिलवाड़ के चालुक्य कहा जाता है। और सोलंकी वंश के नाम से ये लोग बहुत अधिक प्रसिद्ध हैं। तो इस वंश का संस्थापक था मूलराज। मूलराज इस वंश का संस्थापक था। तो इनके विषय में सिर्फ इतना याद रखना है कि मूलराज ने जो है इस वंश की स्थापना की थी और कोई चीज नहीं पूछा जाता है। राजधानी ये भी कई बार पूछा जा चुका है। उसके बाद जो है मूलराज के बाद बहुत सारे शासक हुए, उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। सीधे आपको याद रखना है भीम प्रथम। भीम प्रथम इनके बारे में भी बहुत बार पूछा गया है। तो देखिए, जो भीम प्रथम था ना, ये शक्तिशाली राजा था, शक्तिशाली राजा था। तो इसके समय में क्या हुआ था, जो कलचुरी राजा था कर्ण, कलचुरी राजा था कर्ण, तो कलचुरी राजा कर्ण और भीम प्रथम, इन दोनों ने मिलकर के संयुक्त रूप से राजा भोज के ऊपर आक्रमण कर दिया। राजा भोज कौन था? अपना जो परमार वंश का शासक, परमार वंश का शासक था राजा भोज। हम लोगों ने परमार वंश के विषय में पढ़ लिया है, तो उसमें मैंने बताया था ये चीज। तो परमार राजा, परमार वंश के राजा भोज के ऊपर भीम प्रथम और कलचुरी वंश के शासक कर्ण दोनों जो है संयुक्त रूप से दोनों तरफ से आक्रमण करते हैं। देखिए, जो परमार वंश का राजा भोज था ना, वो इन दोनों के बीच में था और ये जो है सभी आसपास के राजाओं के ऊपर आक्रमण कर रहा था। तो ये दोनों मिलकर के भीम प्रथम और कर्ण दोनों मिलकर के राजा भोज को परास्त करते हैं और उसकी जो राजधानी होती है उसको तबाह कर देते हैं। तो याद रखेंगे, भीम प्रथम ने राजा भोज पर विजय प्राप्त की थी। ये जो था ना भीम प्रथम, जैन धर्म का अनुयायी था। इस, इसने जो है अपने राज्य में जैन धर्म को संरक्षण दे रखा था। जितने भी सोलंकी वंश के शासक हुए उन्होंने सभी ने जैन धर्म को अपनाया हुआ था, जैन धर्म को अपने यहाँ संरक्षण दे रखा था। जैसे कि मैंने बताया कि पाल वंशीय शासकों ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया था, ठीक उसी प्रकार से इन्होंने जैन धर्म को संरक्षण दिया था। ये चीजें भी ना पूछी जाती है कि किस राजवंश ने किस धर्म को अपनाया हुआ था। जैसे कि हम लोगों ने जब गुप्तों के विषय में पढ़ा था तो मैंने बताया कि वो लोग जो हैं अपना ब्राह्मण धर्म को मानते थे, विशेष रूप से वैष्णव संप्रदाय को। तो इस टाइप की चीजें भी जो है अक्सर पूछी जाती है।
तो इस वंश के अधिकांश मतलब कि सभी शासकों ने जैन धर्म का आ, समर्थन किया, जैन धर्म को अपने राज्य में संरक्षण दिया, उसके प्रचार प्रसार के लिए भी काम किया। तो इस ये भी जो है जैन मतानुयायी था। इसके समय की जो महत्वपूर्ण घटना है जो अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती है वो है महमूद गजनवी का आक्रमण। देखिए महमूद गजनवी इसने भारत में सत्रह बार आक्रमण किया था। एक हज़ार एक से लेकर के एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी तक लगातार ये जो है सत्रह बार इसने आक्रमण किया था। किसने? महमूद गजनवी ने। मतलब कि वो जो है भारत के अलग अलग स्थानों पर आक्रमण करता था। इसने कन्नौज में भी आक्रमण किया था, चंदेल वंशीय शासकों के ऊपर भी आक्रमण किया था। मतलब कि जो अपना उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र है उसके भी कई सारे हिस्सों में उसने आक्रमण किया था। इसके अलावा जो महमूद गजनवी था उसने गुजरात में भी आक्रमण किया था। तो भीम प्रथम जिस समय शासन कर रहा था उसी समय महमूद गजनवी भारत में आक्रमण कर रहा था और एक हज़ार पच्चीस छब्बीस ईस्वी में महमूद गजनवी ने गुजरात पर आक्रमण कर दिया। गुजरात में कहाँ? सोमनाथ के मंदिर में। देखिए सोमनाथ का मंदिर जो कि बहुत प्रसिद्ध है, तो वहां पर जो है महमूद गजनवी ने आक्रमण किया और सोमनाथ के मंदिर को काफी लूटा, वहां की मूर्तियों को तोड़ा, मंदिर को नष्ट किया और वहां जो भी आ, सोना चांदी रहा होगा, जो भी वहां पर खजाना रहा होगा, मंदिर की जो भी संपत्ति रही होगी, उन सबको लूट करके अपने साथ ले गया। देखिए क्या हुआ, जब महमूद गजनवी गुजरात की ओर बढ़ रहा था तो ये चीज जैसे ही भीम प्रथम को पता चली तो वो जो है उसका सामना करने के लिए सैनिक तैयारियों में लग गया। वो जो है अपना राजधानी छोड़ करके दूसरे स्थान पर चला जाता है, मतलब कि जहां उसका सैनिक छावनी वावनी रहता होगा तो वहां जाकर के वो जो है अपना युद्ध की तैयारियों में लग जाता है और उसका जो है मार्ग में इंतजार करता है, मतलब कि इधर जहां से उसको गुजरना होता है वापसी के समय, तो वहां पर वो जो है अपना सेना वेना तैयार करके खड़ा रहता है। लेकिन महमूद गजनवी जो है सोमनाथ के मंदिर पर पहुंचता है और सोमनाथ के मंदिर को पूरा लूटता है और वहां बहुत सारे श्रद्धालुओं की हत्या भी करता है। वहां पर जो है बहुत सारे ब्राह्मण लोग रहते हैं जो कि पूजा अर्चना कर रहे होते हैं, तो उन सबको जो है वो हत्या कर देता है, मूर्तियों को तोड़ता है, पूरा का पूरा संपत्ति लूट करके चला जाता है। अब देखिए महमूद गजनवी उसको जब पता चलता है कि जो भीम आ, भीम प्रथम है वो अपनी सेना के साथ मार्ग में खड़ा है, तो वो जो है थोड़ा सा घबरा जाता है महमूद गजनवी और दूसरे रास्ते से लौट जाता है। मतलब कि वो जो है भीम प्रथम से लड़ता ही नहीं है, वो जो है आता है मंदिर को लूटता है। देखिए मंदिर, वहाँ क्या मिलेगा, वहाँ सिर्फ मंदिर होगी, संपत्ति होगा और श्रद्धालु होंगे। जबकि वहाँ का जो राजा है उससे लड़ना चाहता है, उससे वो डर करके दूसरे रास्ते से निकल करके अपने राज्य लौट जाता है महमूद गजनवी। तो याद रखना है, महमूद गजनवी जब गुजरात में आक्रमण किया, सोमनाथ के मंदिर को लूटा, तो उस समय भीम प्रथम वहां का राजा था और भीम प्रथम ने जो है आगे चल करके इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया, मतलब कि उसका रिपेयरिंग करवाया। तो याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट चीज है। आगे हम लोग फिर देखेंगे जब हम लोग भारत में महमूद गजनवी का आक्रमण पढ़ेंगे तो उस टाइम पे इस चीज को फिर से देखेंगे तो आप लोगों का अच्छे से रिवीजन हो जाएगा। उसके बाद अगला चीज आप लोगों को याद रखना है दिलवाड़ा का जैन मंदिर। दिलवाड़ा का जैन मंदिर जो कि अरावली पर्वत श्रृंखला के माउंट आबू पर्वत श्रृंखला पर्वत शिखर पर बना हुआ है दिलवाड़ा का जैन मंदिर, क्योंकि ये लोग जैन धर्म के को मानने वाले थे। तो दिलवाड़ा का जैन मंदिर वो जो है जो भीम प्रथम, इसका एक सामंत था जिसका नाम था विमल। याद रखेंगे इसके सामंत का नाम था विमल, उसने जो है इस मंदिर का निर्माण करवाया था दिलवाड़ा के जैन मंदिर का, याद रखना है। अच्छा एक बात और याद रखिएगा कि ये जो सोमनाथ का मंदिर था ना, ये शिव मंदिर है, आज भी है सोमनाथ का मंदिर। जो अभी जो वर्तमान रूप में जो मंदिर है ना, उसकी स्थापना भारत जब स्वतंत्र हुआ उसके बाद की गई। लगभग अपने जो प्रथम अपना क्या कहें प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने उसकी नींव रखी थी। अभी जो मंदिर आप देखते हैं वो जो है वर्तमान नया बना हुआ है, आज़ादी के बाद उसको बनाया गया है। पहले का जो मंदिर था उसको पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया गया था। कई बार इस मंदिर को बनाया गया, कई बार इस मंदिर को बिगाड़ा गया। जो अपने औरंगजेब थे ना, उसने भी इस मंदिर को नष्ट किया था। तो याद रखना है महमूद गजनवी के आक्रमण के समय भीम प्रथम शासक था, दिलवाड़ा का जैन मंदिर इसके समय में बना था। उसके बाद अगले शासक हुए जयसिंह, जिनका शासनकाल एक हज़ार चौरानवे से ग्यारह सौ तिरपन ईस्वी तक रहा। ये जो है राजा जयसिंह सोलंकी वंश के सबसे प्रतापी शासक थे, सबसे योग्य शासक थे थे। इन्होंने जो है लगभग साठ वर्ष तक, मतलब कि उनसठ वर्ष तक इसने शासन किया था राजा जयसिंह ने। इसने अपने पराक्रम और शौर्य के बल पर अपने राज्य का विस्तार किया, मतलब कि अपने राज्य को युद्ध लड़के दूसरे राज्यों को जीत करके अपने राज्य में मिलाया। इसकी उपाधि याद रखना है सिद्धराज, सिद्धराज। उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट चीज जो कि पूछा गया है वो है हेमचंद्र। हेमचंद्र ये कौन थे? प्रसिद्ध जैन धर्माचार्य, जैन धर्म के आचार्य थे हेमचंद्र, जो कि राजा जयसिंह के दरबार में रहा करते थे। मतलब कि ये भी जैन धर्म के अनुयायी थे। तो जो, जो जैन धर्म के प्रसिद्ध धर्माचार्य थे हेमचंद्र, वो इनके दरबार में रहा करते थे। तो ये चीज काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। उसके बाद अगला शासक याद रखना है मूल राज द्वितीय। मूल राज द्वितीय, इनके समय का इंपॉर्टेंट चीज जो बहुत बार पूछा जाता है मोहम्मद गोरी। देखिए भारत में जो है अपने पहले महमूद गजनवी ने आक्रमण किया, उसके पहले मोहम्मद बिन कासिम, उसके बाद तीसरे में आक्रमण करता है मुहम्मद गोरी। मुहम्मद गोरी ये भी जो है गुजरात में आक्रमण करता है लगभग ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी के आसपास। ये जो है गुजरात में आक्रमण करता है, मतलब भारत में आक्रमण करता है। तो इसका सामना होता है गुजरात के सोलंकी वंशी के शासक मूलराज द्वितीय के साथ। तो मूलराज द्वितीय जो है मुहम्मद गोरी को परास्त कर देता है, मतलब कि मुहम्मद गोरी जो है हार जाता है, अपने अभियान में असफल हो जाता है, वापस जाता है और फिर से आता है। जब हम चौहान वंश के बारे में पढ़ रहे थे तो मैंने बताया था कि किस प्रकार से मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच युद्ध हुआ था। पहले युद्ध में जो मोहम्मद गोरी था हार जाता है, दूसरे में जीत जाता है। तो ये चीज़ जो है मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगता है कि हमारे जो पहले के राजा महाराजा होते थे अपने शत्रु को जीवित छोड़ देते थे, उनको क्षमा कर देते थे, आगे चल करके उनके लिए ही वो नुकसानदायक होते थे। अगर मोहम्मद गोरी को यहीं पर मूलराज द्वितीय ने मार दिया होता तो आगे उसकी मतलब आगे कुछ होता ही नहीं, या फिर अपने जो पृथ्वीराज चौहान है वो प्रथम तराइन के युद्ध में ही इसको क्षमा न करके इसको जो है बंदी बना लेते या फिर इसकी हत्या कर देते तो फिर कुछ और इतिहास होता। खैर जो घट गया सो घट गया, क्या कर सकते हैं। तो मूलराज मूलराज द्वितीय के समय में मोहम्मद गोरी का आक्रमण हुआ, जिसको ग्यारह सौ अठहत्तर में मूलराज द्वितीय ने परास्त कर दिया। उसके बाद इसका भाई भीम द्वितीय, भीम द्वितीय जो कि मूलराज द्वितीय का भाई था, उसके समय में कुतुबुद्दीन ऐबक ने ग्यारह सौ सत्तासी में भीम द्वितीय को परास्त किया। कुतुबुद्दीन ऐबक ये कौन था? मोहम्मद गोरी का गुलाम था। आगे हम पढ़ेंगे, जब मोहम्मद गोरी के बारे में पढ़ेंगे तो उनके जो गुलाम थे उनके बारे में पढ़ेंगे। मतलब गुलाम मतलब उसका दास था कुतुबुद्दीन ऐबक। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ग्यारह सौ सत्तासी में भीम द्वितीय को परास्त किया। तो याद रखना है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने ग्यारह सौ सत्तासी में भीम द्वितीय को परास्त किया। पहले इसके भाई मूलराज द्वितीय ने तो मोहम्मद गोरी को हरा दिया था, लेकिन मोहम्मद गोरी के गुलाम ने मूलराज द्वितीय के भाई भीम द्वितीय को हरा दिया। इसके बाद अगला चीज आप लोगों को याद रखना है कि भीम द्वितीय का एक सामंत था, उसका एक मंत्री था जिसका नाम था लवण प्रसाद। क्योंकि देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक जो है भीम द्वितीय को परास्त कर देता है तो उसके बाद जो है सोलंकी वंश का अंत हो जाता है। तो भीम द्वितीय का जो मंत्री होता है लवण प्रसाद, ये जो है गुजरात में एक नए राजवंश की स्थापना करता है जिसका नाम था बघेल वंश। याद रखेंगे, जो लवण प्रसाद था वो भीम द्वितीय का मंत्री था, उसने गुजरात में बघेल वंश की नींव रखी। तो ये सारा याद रखिएगा सोलंकी वंश के विषय में, इंपॉर्टेंट है। कई जितनी भी बातें मैंने बताई अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है, ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बस इतनी सी चीज़ों को आपको याद रखना है। उसके बाद हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं गहड़वाल वंश के विषय में, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। गहड़वाल वंश इन जो संस्थापक था वो था चंद्रदेव। संस्थापक कौन था? चंद्रदेव। और इनकी राजधानी थी कन्नौज। कन्नौज वही जो हर्षवर्धन की राजधानी थी। आगे चल करके गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूटों के मध्य कन्नौज को लेकर के त्रिपक्षीय संघर्ष चला, जिसमें अंतिम रूप से गुर्जर प्रतिहार वंशीय शासकों की जीत होती है। आगे चल करके जब गुर्जर प्रतिहार वंश का पतन हो जाता है तो उसके बाद फिर चंद्रदेव कन्नौज को अपनी राजधानी बनाकर वहां पर गहड़वाल वंश की स्थापना करता है। तो इसमें आपको राजधानी याद रखनी है इनकी और चंद्रदेव संस्थापक। उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट चीज याद रखना है जयचंद। जयचंद देखिए ये जो जयचंद है ना, ये यहाँ का शासक था, गहड़वाल वंश का, कन्नौज को राजधानी बनाकर शासन कर रहा था और ये जो है पृथ्वीराज चौहान का समकालीन था। तो इसकी एक बेटी थी जिसका नाम था संयोगिता। नाम याद रखेंगे, संयोगिता जयचंद की बेटी थी और संयोगिता का जो विवाह है वो हुआ था पृथ्वीराज चौहान जी के साथ। ये भी जो है बड़ा ही इंटरेस्टिंग कहानी था। जो जयचंद है वो पृथ्वीराज चौहान को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे और इस विवाह के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे, लेकिन दोनों के बीच जो है विवाह होता है। तो जयचंद जो है पृथ्वीराज चौहान जी का ससुर था। तो ये वाला जो स्टोरी है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग है, अगर होगा तो मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगा अलग से। तो जयचंद जो है पृथ्वीराज चौहान जी का ससुर होता है। जब प्रथम तराइन का युद्ध होता है जिसमें पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी को बुरी तरह से परास्त कर देता है, तो उसके बाद मोहम्मद गोरी जो है फिर से आक्रमण करता है ग्यारह सौ बयानवे में। तो उस समय जो है जयचंद ये जो है पृथ्वीराज चौहान को धोखा दे देता है और मोहम्मद गोरी से जाकर के मिल जाता है और इसी कारण पृथ्वीराज चौहान को हार का सामना करना पड़ता है और उनकी हत्या भी कर दी जाती है। तो ये जो पृथ्वीराज चौहान को जो हार हुआ था, मतलब कि पृथ्वीराज चौहान द्वितीय तराइन के युद्ध में हार जाते हैं, तो उसमें जो है जयचंद की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि ये जो है उनको धोखा दे देता है, मोहम्मद गोरी से मिल जाता है। देखिए आज भी जो है इनके नाम पर, मतलब कि जयचंद के नाम पर कहावत प्रचलित है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी को धोखा दे देता है तो लोग क्या कहते हैं कि वो तो जयचंद निकला, मतलब कि धोखेबाज उसको क्या कहेंगे, जयचंद। तो धोखेबाज इसने जो है धोखा दिया जयचंद ने। उसके बाद इसके आगे चल करके ग्यारह सौ चौरानवे के आसपास में चंदावर नामक स्थान पर जो मोहम्मद गोरी है वो जो है जयचंद को परास्त कर देता है। देखिए जयचंद ने पहले मोहम्मद गोरी का साथ दिया, लेकिन आगे चल करके मोहम्मद गोरी ने उसको चंदावर के युद्ध में परास्त कर दिया जयचंद को। जयचंद के दरबार में एक कवि रहा करते थे जिनका नाम था श्रीहर्ष, और इन्होंने एक ग्रंथ की रचना की थी नैषध चरित। नैषध चरित। तो ये सारा कुछ याद रखिएगा, परीक्षाओं में अक्सर पूछा जाता है, छोटी छोटी चीजें हैं, ध्यान न देने के कारण ये जो है छूट जाता है, तो याद रखिएगा सब चीजों को। तो आज का ये टॉपिक यहीं समाप्त होता है। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि ऐसे ही वीडियोस आप लोगों को देखने को मिलता रहे। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।